क्या आपने कभी गौर किया है कि ATM कार्ड पर जो नंबर लिखी होते हैं उनका मतलब क्या होता है? दरसल ATM कार्ड पर मार्क 16 नंबर काफी important होते हैं और इनका सीधा connection आपके bank account से होता है ATM कार्ड पर लिखी पहले digit का connection उस industry से होता है जो से जारी करता है इसे major industry identifier के नाम से भी जाना जाता है और हर industry के लिए ये नंबर अलग-अलग होते हैं इसके बाद के 5 नंबर को issuer identification नंबर कहा जाता है ये बताते हैं कि कार्ड को किस कमपनी ने जारी किया है इसके बाद 7 नंबर से 15 नंबर तक लिखे digits का connection सीधे आपके bank account से होता है हलनकि आपके account नंबर नहीं होते लेकिन account नंबर से link जरूर होते हैं वहीं card पर mark 16 नंबर ATM card की validity को बताता है इस नंबर को checksum digit भी कहते हैं